Hello everyone, welcome back to another video तो दोस्तो RGPB के और सासन के All Courses के रिजल्ट अब अगेरा सब कुछ आ चुके हैं Only वज़े हुए है फर्स्ट सेमेश्टर साथ के साथ साथ सार्केंड समेश्टर बैकलोग बीटेक बीटेक बीफार्मसी दोस्तो बीफार्मसी सेकेंड समेश्टर के बैकलोग एक्जाम बहुत पहले हो गए थे लगवक 65-70 days कंप्रीट होने जा रहे है लेकिन बैकलोग का रिजल्ट अभी तक नहीं आया है एक्जाम जनवरी फैबरी के मन्त में कंप्रीट हो गए थे थर्ड समेश्टर जो बीफार्मसी के एक्जाम होए थे उसी के साथ सेकेंड समेश्टर के भी एक्जाम कंप्रीट हो गए थे और जो बीटेक के हुए थे वो अफटर दा थर्ड समेश्टर एक्जामिनिसंस Even semester के exam जो कि last semester 6th semester वालों के exam license start होने जा रहे हैं लेकिन अभी तक और session का second semester backlog exam license result नहीं आया है अब कुछ student का backlog exam भी अच्छा नहीं गया था जिसके current बोलोग भी ये सोच रहे हैं कि back में back ना आ जाए और वहीं पर current semester exam license की भी तयारी करना है और आपको पता ही है कि current semester साथ साथ backlog exam license अव साथ में ही होने लगे हैं तो फिर थोड़ी चिंता भी होती है कि अगर current semester में फिर से वैक लग गई तो फिर 7 बैक का year वैक का डर लगता है दोस्तों आप 10 से 12 ताइक तक वेट कर लीजिए 10 अपरेल से 12 अपरेल तक का इसी के बीच आपका result आ जाएगा क्यूंकि यार 70 से 75 दिन हो जाएगे तो उसके बाद इतना delay नहीं होगा बाकि अगर दोस्तों 10 से 12 ताइक तक आपके result नहीं आता है तो फिर उसके आंगे आप result जल्दी से आपाए और वीटेक वालों का तो फिक्स है लाश्ट वी को अफ अपरेल के पहले ही आ जाएगा क्यूंकि और सेमेस्टर के एक्जाम स्टार्ट करना है तो दोस्तों आप लोग कुछ समय और वेट कर लिजिए उसके बाद कुछ ना कुछ किया जाएगा तो या